So now let us start with advance ruling. Advance ruling क्या होता है? Advance ruling means a person applies before advance ruling authority. Okay, advance ruling authority एक रूलिंग प्रोनाउंस करता है जो कि उस एप्लीकेंट पर एप्लीकेबल होता है। ओके, मान के चलो कि मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि इसके ऊपर आ, किस तरीके से टैक्स लगेगा, टैक्स लगेगा भी या नहीं लगेगा। ओके, क्लासीफाई करने नहीं हो रहा है, कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस है, तो वो क्वेश्चंस के लिए मैं डायरेक्टली डिपार्टमेंट को पूछ सकता हूँ कि भाई आपका व्यू क्या है, आप बताओ, <coughs> व्हाट इज योर व्यू, आप हमको बता दो। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, एडवांस रूलिंग के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, एडवांस रूलिंग अथॉरिटी अपने को एडवांस रूलिंग जो देगी वो फ्री में नहीं देती, ऑब्वियसली उसका कुछ फीस होता है। ओके, सो वो फीस चार्ज करेगी, वो फीस चार्ज करेगी five thousand, five thousand and हमको एडवांस रूलिंग देगी। एडवांस रूलिंग जो होगा वो सिर्फ किस पर बाइंडिंग होगा, जो ऑफिसर है, ठीक है, मेरा ऑफिसर, अगर मैंने एडवांस रूलिंग लिया है तो मेरे ऑफिसर पर एंड मुझ पर, ओके, हम दोनों पर ही बाइंडिंग होगा। समझ में आया? सो, अगर मुझे चैलेंज करना है इस एडवांस रूलिंग को तो क्या करना होगा, मुझे अपील फाइल करना होगा। So there are two appellate authorities, one is normal appellate authority, one is advance ruling का अपीलेट अथॉरिटी। तो कहां पर मैं अपील करूंगा, एडवांस रूलिंग अपीलेट अथॉरिटी के पास। ओके, सो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हुए, पढ़ते हैं। एप्लीकेबिलिटी ऑफ एडवांस रूलिंग किसके ऊपर बाइंडिंग होगा, सिर्फ एप्लीकेंट के ऊपर and government authorities, that is concerned officer and jurisdiction officer. ठीक है, ऑफिसर अगर चाहे, अगर ऑफिसर को लगता है कि एडवांस रूलिंग असेसी के फेवर में आया तो he can file appeal. Okay, deeming fiction if appeal is not file, अगर अपील फाइल नहीं किया तो माना जाए कि आपने एक्सेप्ट कर लिया। एप्लीकेंट भी अपील फाइल कर सकता है, डिपार्टमेंट भी अपील फाइल कर सकता है। Advance ruling will be valid until law is changed. जब तक लॉ चेंज नहीं होता तब तक आपके ऊपर वैलिड रहेगा। अगर लॉ चेंज हो गया, ओके, तो फिर एडवांस रूलिंग वैलिड नहीं रहेगा। एंड अगर आपने एडवांस रूलिंग लिया बाय सबमिटिंग रॉन्ग डॉक्यूमेंट्स और फ्रॉड डॉक्यूमेंट्स, ओके, तो इन दैट केस क्या होगा, it would be treated as void ab initio. Okay, advance ruling का वगैरह का डेफिनेशन है, that is not relevant for today. अब अपन डिस्कस करते हैं कि कौन से कौन से मैटर्स पर एडवांस रूलिंग लिया जा सकता है। सबसे पहला है क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स और सर्विसेज। आप सप्लाई जो कर रहे हो वो गुड्स है या सर्विस है, ये क्लासीफाई करने के लिए आप एडवांस रूलिंग ले सकते हो। एप्लीकेबिलिटी ऑफ नोटिफिकेशन, ये नोटिफिकेशन आपको अप्लाई होता है या नहीं होता वो देख सकते हो आप लोग। Determination of time and value of supply, not place of supply. Place of supply matter के लिए आप लोग एडवांस रूलिंग के लिए नहीं जा सकते। क्यों? क्योंकि advance ruling is a state wise jurisdiction. Maharashtra state बोलेगा कि भाई Maharashtra is a place of supply, okay, Gujarat advance ruling बोलेगा गुजरात प्लेस ऑफ सप्लाई, तो सब लोग अपना अपना स्टेट बोलेंगे। सो प्लेस ऑफ सप्लाई के लिए गवर्नमेंट ने बोला है कि भाई आप एडवांस रूलिंग के लिए नहीं जा सकते। Okay, प्लेस ऑफ सप्लाई का अगर इशू है, okay, then in that case आप लोग क्या करेंगे, जब ऑर्डर पास होगा तब आप लोग अपील फाइल करो। ओके, अपील अथॉरिटी के बाद आप किसके पास जाओ, नेशनल बेंच के पास जाओ, समझ में। नेक्स्ट, एडमिसिबिलिटी ऑफ आईटीसी, ठीक है, आईटीसी आप लोग को एलिजिबल है या नहीं है वो ढूँढने के लिए आप लोग एडवांस रूलिंग के पास जा सकते हो। Determination of liability, okay, liability कितना आएगा, कौन सा आएगा वो किस पे डिपेंड करता है, प्लेस ऑफ सप्लाई पर। सो, कौन सा आएगा वो आप नहीं पूछ सकते, कितना आएगा दैट इज डिटर्मिनेशन, कितना अमाउंट, क्वांटम कितना होगा, दैट यू कैन आस्क। ओके, यहाँ पर एक केरला हाईकोर्ट, केरला या मद्रास हाईकोर्ट का एक जजमेंट है, कौन सा है ये, एक सेकंड, हाईकोर्ट डिसीजन शायद केरला ही है, मेरे को नाम याद नहीं आ रहा है, तो केरला हाईकोर्ट का डिसीजन है ये वाला। ओके, ये डिसीजन में क्या लिखा हुआ है, प्लेस ऑफ सप्लाई इशू के लिए एडवांस रूलिंग के लिए जा सकते हैं। ओके, क्योंकि determination of liability that is CGST, SGST, IGST, that is only possible when place of supply is determined. So ऐसा लिखा हुआ है इस हाई कोर्ट के डिसीजन में, लेकिन आपको एग्जाम में ये एप्लीकेबल नहीं है। एग्जाम में क्या लिखना है, प्लेस ऑफ सप्लाई के लिए आप लोग नहीं जा सकते। Next, whether applicant is liable for registration और नॉट, रजिस्ट्रेशन आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, वो अगर आपको जानना है तो आप जा सकते हो। In short, unregistered person also can opt for advance ruling. Next, whether any particular thing done by applicant amounts to supply और नॉट। ओके, सप्लाई है या नहीं, ओके, आपने जो एक्टिविटी किया वो सप्लाई है या नहीं, वो पूछने के लिए भी आप जा सकते हो किसके पास, एडवांस रूलिंग अथॉरिटी के पास। सो टोटल 7 क्वेश्चंस। आपने जब एडवांस रूलिंग के लिए अप्लाई किया तो कितने टाइम में एडवांस रूलिंग प्रोनाउंस होनी चाहिए? Answer is within 90 days. Okay, यहाँ पर लिखा हुआ, किधर लिखा होगा, हाँ ये रहा, ये, ये, ये पूरा पार्ट है। ओके, फीस फॉर एप्लीकेशन <clears throat> पाँच हजार सी जी एस टी, पाँच हजार एस जी एस टी दे दो। ओके, पाँच हजार सी जी एस टी दो, पाँच हजार एस जी एस टी दो एंड अप्लाई कर लो। जब आप एप्लीकेशन करोगे, ओके, आपका एप्लीकेशन किसको सबमिट किया जाएगा, कंसर्न ऑफिसर को, ये पूछने के लिए कि आपका केस कहीं पेंडिंग तो नहीं। अगर आपका केस कहीं पर पेंडिंग है तो रिजेक्ट हो जाएगा, समझ में आया? अगर आपका केस पेंडिंग है तो रिजेक्ट हो जाएगा, अगर केस पेंडिंग नहीं है तो ही एक्सेप्ट होगा। पेंडिंग है या नहीं कैसे समझेगा, कंसर्न ऑफिसर को आपका एप्लीकेशन देना पड़ेगा। ओके, स्पीकिंग ऑर्डर, जो advance ruling authority order pass करेगा that should be a speaking order. मतलब स्पीकिंग का मतलब क्या होता है, पूरा फैक्ट्स, केस लॉज, जो कुछ भी उन्होंने रिलाई किया वो सब लिखना पड़ेगा। Okay, time limit to pronounce ruling, ruling कितने दिन में देना है, within 90 days of receipt of application. Okay, so application के रिसिप्ट के 90 डेज के अंदर अंदर रूलिंग प्रोनाउंस करना हो। <clears throat> ओके, Before giving the ruling, advance ruling authority shall shall hear the applicant, his authorized representative, okay, और jurisdictional officer. Difference of opinion, अगर एडवांस रूलिंग अथॉरिटी के जो मेंबर्स हैं वो लोग दोनों में कंफ्यूजन है, एग्जाम्पल, ओके, एक जन बोलता है हाँ, एक जन बोलता है ना, तो यहाँ पर वो लोग क्या करेंगे, ये जो मैटर है वो appellate authority for advance ruling को रेफर करेंगे। Okay, so appellate authority for advance ruling उसको सुनेगी एंड देन बाद में केस को डिसाइड करेगी। और अगर, अगर appellate authority for advance ruling में भी सेम हुआ कि एक जन हाँ बोलता है, एक जन ना बोलता है, so in that case it would be deemed that no advance ruling can be given. Okay, advance ruling नहीं, नहीं दी जा सकती। Final copy of advance ruling, advance ruling finally जब प्रोनाउंस हो जाएगा तब किस किस को कॉपी जानी चाहिए? आंसर इज मेंबर्स को, ठीक है, जो टेक्निकल मेंबर्स हैं वो लोग किसको देंगे? पहले तो कंसर्न ऑफिसर को देंगे जो उस जुरिस्डिक्शन का है, ओके, एक कॉपी देंगे किसको, मतलब जो एप्लीकेंट है उसको देंगे, ओके, तो इस तरीके से applicant, concern officer, jurisdiction officer, इन लोगों को देंगे, समझा? ओके, नेक्स्ट, <clears throat> अपील अगेंस्ट, क्या बोल रहे हो? Speaking order shall be passed on <clears throat> rejection, कहां पर बोल रहे हो आप? ये मतलब अगर आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट होगा देन इन दैट केस आपको लिख करके देना पड़ेगा कि हम आपने क्यों रिजेक्ट किया, ओके, एंड रूलिंग तो स्पीकिंग ही होती है, रिजेक्शन के टाइम पर भी आपको स्पीकिंग ऑर्डर देना पड़ेगा कि भाई हम क्यों रिजेक्ट कर रहे हैं, ओके, ऐसा नहीं कि रिजेक्ट कर दिया ऐसे ही, आपको लिख करके देना पड़ेगा what were the reasons due to which you your application was rejected, ठीक है। नेक्स्ट, अपीलेट अथॉरिटी, अभी मान के चलो कि एडवांस रूलिंग अथॉरिटी आ गया, फिर भी मैं नाखुश हूं, मैं एग्रीड हूं, what I will do, I will file appeal. Appeal किसके अगेंस्ट, अ, किसके सामने करूंगा? Appellate authority for advance ruling, not normal appellate authority, okay, किसके अगेंस्ट करूंगा, किसके बिफोर करूंगा? Appellate authority for advance ruling, समझ में आया? ट्रिपल ए आर कितने दिन में करूंगा? With in thirty days, thirty days का कंडोनेशन इज पॉसिबल। फीस कितना रहेगा? Twenty thousand, that is ten thousand CGST, ten thousand SGST. Department भी अपील फाइल कर सकता है, इट इज ऑफिसर जो होता है ना वो भी अपील फाइल कर सकता है, ओके, किसके अगेंस्ट? एडवांस रूलिंग अथॉरिटी के अगेंस्ट, पर किसके सामने? ए ए ए आर के सामने अपील फाइल कर सकता है, ओके। इन लोगों को कोई फीस देने की जरूरत नहीं, okay, no fees here, no fees, time limit same रहेगा, okay. Concern officer and jurisdiction officer का मीनिंग यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लोग पढ़ लेना, not relevant for exam. Normally अपने को लगता है कि दोनों सेम है, ऑब्वियसली है तो दोनों सेम ही, लेकिन कंसर्न ऑफिसर मतलब कि specific officer. For example mister Patil assistant commissioner, example ये नाम है, ओके।
So Mister Patil is called as concerned officer and this post, मतलब मिस्टर पाटिल अगर ट्रांसफर लेगा, ओके, तो मिस्टर मेहता आया एग्जाम्पल, तो वो भी असिस्टेंट कमिश्नर के पोस्ट पर आएगा। सो असिस्टेंट कमिश्नर का जो पोस्ट है उसको बोलते हैं जुरिस्डिक्शनल ऑफिसर। मतलब कि ये जो असिस्टेंट कमिश्नर होगा ना, ये या फिर कोई आने वाला, तो दोनों ही केस में ये वैलिड रहेगा एडवांस रूलिंग। ओके, ऐसा नहीं कि पाटिल चला गया तो एडवांस रूलिंग वॉइड, ऐसा नहीं होगा। So concern officer as well as jurisdiction officer normally दोनों सेम ही रहेंगे। ओके, नॉर्मली दोनों सेम ही रहेंगे। Time limit to dispose the AAR, मतलब टाइम लिमिट क्या है, ट्रिपल ए आर अपना ऑर्डर पास करने का विद इन 90 डेज, ऑब्वियसली जो उधर था वैसा ही टाइम लिमिट है, ठीक है। 90 डेज के अंदर अंदर क्या करना होगा, अपील का जो ऑर्डर है वो पास करना होगा। जो फाइनल कॉपी होगा वो किसको किसको जाएगा, जिस अथॉरिटी ने एडवांस रूलिंग जो पास किया है, प्रोनाउंस किया है, उसके पास जाएगा। Concern officer, jurisdiction officer and applicant, इन सब के पास जाएगा, समझ में। एंड अगर ट्रिपल ए आर के जो मेंबर्स है वो लोग दोनों डिफर कर रहे हैं आपस में, एक जन हाँ बोलता है एक जन ना बोलता है, तो it will be deemed that no advance ruling can be given. Okay, rectification of mistake, ठीक है, अगर ट्रिपल ए आर या फिर ए आर से कुछ मिस्टेक हुआ है तो वो लोग रेक्टिफाई कर सकते हैं, which is apparent from record. कितने टाइम में कर सकते हैं, within 6 months from the date of order. Order pass होने के 6 महीने के अंदर अंदर उनको क्या करना पड़ेगा, अपने मिस्टेक को रेक्टिफाई करना पड़ेगा। Advance ruling authorities order, okay, और we can say ruling is only valid on taxable person and officers. Advance ruling shall be binding until when laws और facts are not change. Okay, and अगर आपने गलत फैक्ट्स दिए थे, that is suppression of facts, then it will be void ab initio. A copy of order shall be sent to applicant concerned officer. ठीक है, समझ में। Here we complete with advance ruling. अब अपने दो चैप्टर बचे हुए हैं, offence penalties and job working.